Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है उसमें देखेंगे क्लास सेवन के हिस्ट्री के चैप्टर फोर मुगल साम्राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट एम सी क्यू, जो कि आपको आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर को हम लोग देखेंगे चैप्टर फाइव शासक और इमारतें, उससे रिलेटेड एम सी क्यू को देखेंगे। तो आप एक बार इसे पढ़ लें ताकि आप जब एम सी क्यू लगाएं तो आपका रिवीजन हो सके। फिलहाल आज हम लोग देखते हैं क्लास सेवन के हिस्ट्री बुक से चैप्टर फोर मुगल साम्राज्य को। क्वेश्चन है पहला कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? आंसर है इसका ऑप्शन डी, सभी कथन सत्य हैं कि मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। बाबर माता की ओर से मंगोल तथा पिता की ओर से तैमूर के वंशज थे। बाबर के पिता उमर शेख थे। मुगल जो है ये दो महान शासक वंशों के वंशज थे। बाबर माता की ओर से मंगोल के वंशज तथा पिता की ओर से तैमूर के वंशज थे तथा बाबर का पिता उमर शेख था। बाबर कितने वर्ष की आयु में फरगना राज्य का उत्तराधिकारी नियुक्त हुआ था? आंसर है ऑप्शन ए, बारह वर्ष की आयु में। प्रथम मुगल शासक बाबर ने जब चौदह सौ चौरानवे में फरगना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त किया तो उसकी उम्र केवल बारह वर्ष की थी। बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में किसे हराकर दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लिया? आंसर है इसका ऑप्शन सी, इब्राहिम लोदी को। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत में हराकर बाबर ने दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लिया। इस प्रकार दिल्ली सल्तनत की समाप्ति हुई और मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी। किस शताब्दी में युद्धों में तोपों और गोलाबारी का पहली बार इस्तेमाल हुआ था? आंसर है ऑप्शन सी, सोलहवीं शताब्दी में। सोलहवीं शताब्दी यानी पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर द्वारा पहली बार तोप और गोलाबारी का इस्तेमाल किया गया था। युद्ध में प्रयोग होने वाले बारूद की तकनीक भारत में चौदहवीं शताब्दी में लाई गई। आग्नेय शस्त्रों के लिए इसका प्रयोग सबसे पहले गुजरात, मालवा और दक्कन जैसे प्रदेशों में हुआ एवं आरंभिक सोलहवीं सदी में बाबर द्वारा इसका प्रयोग किया गया था। बाबर द्वारा लड़े गए युद्धों में कौन सा मिलान गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, दिया गया है कि खानवा का युद्ध ये पंद्रह सौ तीस में हुआ था, जो कि गलत है क्योंकि खानवा का जो युद्ध है वो पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था राणा सांगा एवं बाबर के बीच, जिसमें कि बाबर की जीत हुई थी। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में ये इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस ये मेदिनी राय एवं बाबर के बीच और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में अफगान एवं बाबर के बीच। शेरशाह से पराजित होने के बाद हुमायूं ईरान भागने को बाध्य हुआ। ईरान में हुमायूं ने किसकी मदद ली?
आंसर है इसका ऑप्शन सी, सफावीद शाह की। शेरशाह ने हुमायूं को दो बार हराया, पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा में और पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में कन्नौज में। इन पराजयों ने उसे ईरान की ओर भागने को बाध्य किया। ईरान में हुमायूं ने सफावीद शाह की मदद ली। हुमायूं पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया, परंतु उससे अगले वर्ष पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में दीन पनाह भवन में स्थित पुस्तकालय की सीढ़ी से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई। खुर्रम किसका पुत्र था? आंसर है ऑप्शन बी, जहांगीर का। राजकुमार खुर्रम जहांगीर का बेटा था, जो बाद में शाहजहां कहलाया। इसने जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में विद्रोह किया था। सोलह सौ सत्तावन से अंठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार को लेकर झगड़ा शुरू हो गया। इस झगड़े में किसकी विजय हुई? आंसर है ऑप्शन ए, औरंगजेब की। सोलह सौ सत्तावन से अंठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी को लेकर झगड़ा शुरू हो गया। इसमें औरंगजेब की विजय हुई और दारा शिकोह समेत उनके तीन भाइयों को मौत के घाट उतार दिया गया। शाहजहां को उसकी शेष जिंदगी के लिए आगरा में कैद कर दिया गया। औरंगजेब की सेना के विरुद्ध किसने छापामार युद्ध पद्धति शुरू की थी? आंसर है ऑप्शन सी, शिवाजी ने। मराठा शासक शिवाजी ने औरंगजेब की सेना के विरुद्ध छापामार युद्ध पद्धति शुरू की थी। दक्षिण के किन दो राज्यों को औरंगजेब ने अपने साम्राज्य में मिला लिया? आंसर है ऑप्शन बी, बीजापुर एवं गोलकुंडा। औरंगजेब ने सोलह सौ पचासी में बीजापुर तथा सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को अपने राज्य में मिला लिया। मुगल उत्तराधिकारी के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें और बताएं कि कौन सा कथन सत्य है। आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो सत्य है। उत्तराधिकार में वे सहदायद की मुगल और तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। मुगल ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास नहीं करते थे, जिसमें ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता का उत्तरा उत्तराधिकारी होता था। इसके विपरीत उत्तराधिकार में वे सहदायाद की मुगल एवं तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, तीनों ही कथन सत्य हैं। मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाते थे। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे।
मुगल सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाते थे। यह मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कि कोई सरकारी पद या फिर हैसियत मिलती थी। यह मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन एवं सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहा जाता था। अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? आंसर है ऑप्शन सी टोडरमल। अकबर का राजस्व मंत्री टोडरमल था। उन्होंने दस साल पंद्रह सौ सत्तर से लेकर अस्सी तक की अवधि के लिए कृषि की पैदावार कीमतों और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में कर निश्चित कर दिया जाता था। मुगल काल में जब्त शब्द किसे इंगित करता था? आंसर है ऑप्शन डी राजस्व प्राप्त करने की व्यवस्था को। टोडरमल ने प्रत्येक प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा था और हर फसल की राजस्व दर की अलग सूची बनाई गई। राजस्व प्राप्त करने की इसी व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। अकबर के शासनकाल के इतिहास अकबरनामा किसके द्वारा लिखी गई थी? आंसर है ऑप्शन बी अबुल फजल के द्वारा। अकबर ने अपने करीबी मित्र और दरबारी अबुल फजल को आदेश दिया कि वह उनके शासनकाल का इतिहास लिखे। अबुल फजल ने यह इतिहास तीन जिल्दों में लिखा और इनका शीर्षक लिखा अकबरनामा। पहला जिल्द में अकबर के पूर्वजों का बयान है, दूसरे जिल्द में अकबर के शासनकाल की घटनाओं का विवरण है और तीसरे जिल्द में आईने अकबरी है। अबुल फजल के अनुसार मुगल साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था जो कहलाता था। आंसर है ऑप्शन सी सूबा। अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था जिसे सूबा कहा जाता था। सूबों के प्रशासक सूबेदार कहलाते थे जो राजनैतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। नूरजहां के बचपन का नाम क्या था? आंसर है ऑप्शन डी मेहरुनिसा। मेहरुनिसा सोलह सौ ग्यारह में जहांगीर से विवाह किया और उसे नूरजहां का खिताब मिला। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए जिसमें एक ओर उसके स्वयं के खिताब उत्कीर्ण थे और दूसरी ओर यह वाक्य रानी बेगम नूरजहां के नाम से गढ़ा हुआ था। अकबर के द्वारा इबादत खाना का निर्माण किस शहर में करवाया गया था? आंसर है ऑप्शन ए फतेहपुर सिकरी में। अकबर ने सभी धर्मावलंब धर्मावलंबियों के लिए इबादत खाना का द्वार खोल दिया। फलतः इसमें हिंदू, जैन, ईसाई, पारसी आदि धर्म के विद्वान भी इबादत खाना की धार्मिक चर्चाओं में भाग लेते थे। अकबर इससे बहुत प्रभावित हुआ और उसने यह समझ लिया कि सभी धर्मों में कुछ अच्छे तत्व विद्यमान हैं। अकबर द्वारा अपनाई गई सुलह ए कुल की नीति का शाब्दिक अर्थ क्या होता है?
आंसर है ऑप्शन बी, शांतिपूर्ण व्यवहार। अकबर की सुलह ए कुल की नीति जिसमें केवल सच्चाई, न्याय और शांति पर बल दिया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन ए। दिया गया है कि मनसब जो है एक कर था, जो कि गलत है क्योंकि मनसब एक पद था जो कि मुगलों के द्वारा चलाई गई एक व्यवस्था थी। सूबों के प्रधान सूबेदार कहलाते थे। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी होता था जिसे कि दीवान कहते थे। और रज़मनामा जो है ये महाभारत का फारसी अनुवाद है। तो ये थे आज के क्लास सेवन का हिस्ट्री का चैप्टर फोर में मुगल साम्राज्य से संबंधित टोटल इंपॉर्टेंट एम सी क्यू, जो कि आपको आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। और नेक्स्ट चैप्टर के लिए आप पढ़ के रखें चैप्टर फाइव शासन शासक और इमारतें को। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।